यह वीजियो इस पिछले वीजियो की कंटिनुशन में है इस पिछले वीजियो में हम लोग देख रहे थे किस तरह से हम लोग जो फॉरेंट ब्रांच होती है उसके ट्रायल बैलेंस को हैड आफस वाली या होम की करंसी में कनवर्ट करते हैं इसलिए हमने आप लिखा पर कनवर्ट होगी एभी ररेज रेट पर ओपनिंग रेट पर खोजिंग रेट पर हम लोगों ने जाना इसके बाद उपनिंग रेट क्या है वह भी आम ने हाँ पर लिखा और लोग ने यह भी देखा कि अगर स्ट्रेंथन करंसी जानी डॉलर अगर हम लोग कर रहे हैं प जब हम लोग strengthen to weaker currency में जाते हैं तो हम लोग conversion के लिए जो rate होता है उसको multiply करते हैं तो weaker से strengthen में जाते हैं तो divide करते हैं और average rate हमारा साल के शुरू और आखर के rate को जमा करके dividing by 2 करके हमारे पास आया था तो यह हमने इससे पहले किया अब हम लोग जाते हैं कि हम लोग strengthen currency to weaker currency जा रहे हैं exchange rates भी हमें पता हैं तो हम लोग multiply करते हैं और इसको convert करना शुरू करते हैं हैं से पहले हमारे पास 125.125 तो हम 125.125 यह हमारा average rate है और यह purchases जो हमने की raw material की और packing की इन purchases पर average rate apply होता है तो हम लोग 43,300 को multiply करेंगे 125.125 से तो यह हमारे पास यहां पर आ जाएगा और यह purchases हमारी debit होती है expense है हमारा तो यह हम लोग यहां पर debit site पर लिखेंगे और यह amount हमारे पास आ रही है 5417912.5 यह हमने यहां पर लिखती इसको बढ़ा कर लेते हैं यह हमने यह amount लिखती इसी तरह हमने यहां पर इसको multiply किया packing को multiply कर रहे हैं हम यहां पर average rate से तो यह हमारे पास आ रहा है formula हमने लगाया हुआ है multiply करने का equal हम लोगों का यह age 8 column में है एकस लिखे तो हम लोगों ने age 8 लिखा और यहां पर के 6 में है हम लोगों ने इसको लिख दिया column का जो नाम है जो cell का नाम है इस खाने का नाम है वो हमने दिया और multiply कर दिया तो यह हमारे पास आ गया 37,83,780 इसके बाद हमारे पास है sales उस पर भी average rate लगेगा हम लोग यहां पर multiply करते हैं और देखते हैं यह क्या आता है convert करने के बाद यह हम लोगों ने sales दिखी और फिर हम लोग इसके आगे लिखते हैं multiply हम इसे कर रहे हैं average rate है यह इससे और हमने फिर enter कर दिया तो इसको हम हम लोग यहां पर दिख लेते हैं यह हमारे पास आ रही है 17.6176 million यह हम इसे कह सकते हैं 1,76,17,600 हमारी sale आ रही है रुपीज में और यहां पर हमने इसे debit पर लिखा है जबके sales को हम लोग लिखते हैं credit पर तो हम लोग इसको ले आते हैं यहां पर credit पर right side पर हम लोग sales लिख और जो credit हो रहा है उसको हमने credit ही करना है और convert करने के लिए हम देख चुके है strengthen to weaker में आ रहे हैं तो multiply करेंगे अब wages हैं हमारी तो इन wages को भी हम लोग average rate से multiply करेंगे इन तमाम चीजों को जो rates given हैं उनसे multiply करेंगे तो इनको हम लोग कर लेते हैं general expenses को भी average rate पर कर लिया अब ज यह हम लोग opening rate पर यानि साल के शुरू में जो rate होता है उस पर convert करते हैं तो हम लोग 17,640 को यहां पर 17,640 यह हमारा stock debit पर लिखा हुआ है यहां पर भी हम लोग debit side पर लिखेंगे और यह हम लोग क्या करेंगे 17,640 को हम लोग उने multiply करना है opening rate से तो यह हम लोग करते हैं यह packing को भी हम लोग करेंगे यह है packing और इसकी amount और यहां पर हमारे पास है opening rate गिवन है इस पर हम लोग ने इसको convert करना है तो यह हमारे पास आ रहा है 6,50,551 बाकी भी हम इसी तरह convert कर लेते हैं हमने यहां closing rate पर convert कर दिया closing stock को भी और आप लोग देखते हैं कि जो हमारी credit side है इस इसका total है 21 lakh यहां पर हम लिख देते हैं यह आ रहा है हमारे पास 2 crore 11,93,684 तो अगर हम लोग debit side का difference देखें तो यह आता है हमारे पास यहां पर हम लोग इसको यह हमारे पास आ रहा है 21 crore तो यह हमारे पास आ रहा है यह हम सब अगर जमा करें तो 2 crore 11,67,709 इसका मतलब है हमारे पास जो credit side है वो हमारी बड़ी है तो हम लोग क्या करेंगे credit side का जो यह amount है यह दोनों तरफ लिख लेंगे यहां पर हम इस amount को लिख देते हैं अब यह जो difference हमारे पास आ रहा है इसके लिए हम एक temporary account बिना लेते हैं जिसको हम लोग कहते हैं कि यह difference on exchange की वज़ा से trial balance का यह difference आ रहा है इ foreign exchange results में हम लोग इसको लिखते हैं तो अगर हम लोग credit side में से debit side minus करें तो यह difference आ रहा है 25,975 तो इसको हम लोग लिखेंगे foreign exchange results में और इसको balance sheet में हम लोग credit side per results में लिखते हैं तो यह हमारा difference on exchange आ गया तो यहां यह हमारा numerical यह हम लोग ने understanding करनी थी किस तरह से convert किया जाता है foreign exchange branch की अगर currency different हो उसे पाकिसान या home currency में किस तरह से convert किया जाएगा यह हमने समारे कल में सीखा